साथियों, Quality Education के डिजिटल मंच पर आपका फिर से स्वागत है। साथियों, मैं राजेंद्र स्वामी आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। साथियों, आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी, उम्मीद करता हूं आप अपने टारगेट के प्रति समर्पित होकर तैयारी कर रहे हैं। अब राजस्थान के अंदर जो भी युवा हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी खबर मैं आज लेकर आया हूं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि RSSB ने जो अभी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जो है उसने सिलेबस में किस प्रकार से क्या-क्या बदलाव करने का फैसला लिया है, उसकी पूरी की पूरी जानकारी हम देखेंगे। साथ-साथ में सीईटी के ऊपर भी अभी विचार चल रहा है, उसमें क्या-क्या कैसे-कैसे चेंजेस करने के, बदलाव करने के अभी जो है प्रावधान रखे गए हैं। बात करते हैं, शुरुआत करते हैं वीडियो की। अब ये वीडियो इसलिए जरूरी था क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थियों को इस तरीके से दिक्कतें होती थी कि पहले मान लीजिए अगर कोई कांस्टेबल की तैयारी कर रहा है तो उस विद्यार्थी को एक बहुत बड़ा सिलेबस पढ़ना पड़ता था, आगे चलकर चाहे वो सब्जेक्ट उसके काम का हो या ना हो। इस तरीके से विद्यार्थियों ने सही मायने में पूछा जाए तो अभी राजस्थान के अंदर सीईटी लागू होने के बाद बहुत सारे अभ्यर्थियों ने तैयारी करना क्या कर दिया है, बंद कर दिया है, या फिर वो ऐसे बड़े एग्जाम की तरफ शिफ्ट हो गए हैं, जैसे राजस्थान एसआई एग्जाम आप ले लीजिएगा, आरएस का एग्जाम ले लीजिएगा, क्योंकि राजस्थान में अभी सिलेबस को लेकर अगर देखा जाए तो एक कांस्टेबल का एग्जाम पास करना बहुत भारी काम हो गया है और एक आरएस का एग्जाम पास करना थोड़ा आसान लगने लग गया है, क्योंकि सिलेबस इस तरीके से क्लिष्ट हो चुका था। फिर दूसरा क्या है कि बहुत सारे विषय ऐसे थे जिनमें आपके अंक विभाजन नहीं था, यानी ये तय नहीं था कि वैसे मान लीजिए अगर आपके कांस्टेबल के अंदर मैथमेटिक्स का कुछ दिया हुआ है पोर्शन, तो उसमें मैथमेटिक्स के कोई प्रश्न, सीमित प्रश्न नहीं थे या फिर उनका कोई क्राइटेरिया नहीं था। उनको लेकर आज ये वीडियो में मैं जानकारी देने वाला हूं किस प्रकार से कैसे कैसे नियम बदलाव किए गए हैं। देखिएगा, सबसे पहले बोर्ड ने गठित की सिलेबस रिव्यू कमेटी, यानी बोर्ड ने जो है सिलेबस का रिव्यू करने के लिए कमेटी का गठन किया गया है और भर्ती परीक्षाओं में सिलेबस को लेकर बड़े बदलाव की तैयारी की गई है। लेकिन इंपॉर्टेंट ये रहेगा मित्रों कि ये जो सिलेबस आपके रहने वाला है ये नई भर्तियों के लिए ये नियम लागू होंगे। अभी जो रिसेंटली चल रही भर्तियां उनमें किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं होगा। सबसे पहली बात करते हैं इसमें, देखिएगा इंपॉर्टेंट है, देखिएगा राजस्थानी कर्मचारी चयन बोर्ड ने जो है सिलेबस में बड़े बदलाव की तैयारी कर ली है। साथ ही साथ सिलेबस की समीक्षा के लिए बोर्ड ने एक कमेटी का गठन किया है। कमेटी सिलेबस से जुड़े सभी बिंदुओं पर विचार कर रही है। इसकी रिपोर्ट आने के बाद भर्ती परीक्षाओं में सिलेबस की बदलाव की प्रक्रिया आरंभ होगी। और कैसे कैसे देखो, सिलेबस में इन बिंदुओं पर रहेगा खास फोकस, यानी कौन कौन से बिंदु हैं जिन पे खास फोकस रहेगा। जैसे करंट अफेयर्स, मैं पहले भी आपसे बहुत बार चर्चा कर चुका हूं कि जिनका आगे आने वाले एग्जाम्स के अंदर करंट अफेयर्स तैयार नहीं है वो एक तरीके से कहीं ना कहीं रेस में बहुत पीछे चल रहा है। तो हम Quality Education के माध्यम से लगातार करंट अफेयर्स की बहुत सारी कक्षाएं नीरज सर रोजाना लेकर आ रहे हैं। हमारे Quality Education के एप्लीकेशन पे भी आप जो है करंट अफेयर्स का एक अलग से कोर्स हमने रख रखा है, वहां से परचेज कर सकते हैं। साथ साथ में आपके सरकारी योजनाएं, यानी सरकार की जितनी भी योजनाएं हैं, राजनीति है, पर्यावरण है, आपदा प्रबंधन है, प्रशासनिक व्यवस्था है।
IT है, रीजनिंग मेंटल एबिलिटी है, भारत व राजस्थान की भौगोलिक स्थिति, इतिहास, कला संस्कृति, हिंदी, अंग्रेजी पर फोकस रहेगा। यानी अब देखो हिंदी और अंग्रेजी भी आपको बहुत जरूरी रहेगा पढ़ना। और एक साधारण अभ्यर्थी से ये तो उम्मीद की जा सकती है कि उसे थोड़ा बहुत राजनीति का, थोड़ा बहुत आपके भारत की भौगोलिक स्थिति का ये आपको थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए। साथ साथ में बाइलिंगुअल भी आपके पास नॉलेज होना चाहिए। साथ साथ करंट अफेयर्स की बात कर रहा है, ठीक है। अब इन बिंदु वार जो आपके अंक विभाजन भी तय होगा। मान लीजिए अगर आपके मैथमेटिक्स वहां पे सिलेबस में दिया हुआ है मैथ्स, इस मैथ्स के पूरे के पूरे बिंदुवार यानी आपको ये भी तय रहेगा कि मैथ में इतने प्रश्न आने तो इतने आएंगे। कई बार होता क्या था कि बहुत सारे अभ्यर्थी जैसे मान लीजिए मैथ्स है और वो कई बार मैथ्स उनका बहुत कमजोर होता है, वो छोड़ने का प्रयास करता है, लेकिन वहां पे उसके पेपर में मैथ्स के सवाल ज्यादा आते थे। अब उसका तो तैयारी में बहुत ज्यादा नुकसान हो गया। अब अगर उसको पता रहेगा कि मेरे मैथ्स में इतने प्रश्न आने हैं और इसको छोड़कर मैं अन्य किसी विषय में भी और अच्छी तैयारी करके वहां पर अंक बढ़ाने का प्रयास करूं तो भी इसको कोई विशेष नुकसान नहीं होगा, ध्यान रखना, ठीक है। यानी इन बदलावों को मिल चुकी है मंजूरी। देखो बोर्ड ने कुछ बदलाव किए, उनको मंजूरी मिल चुकी है। जैसे आवेदन के दौरान जो आपके प्रक्रिया है उस दौरान आधार वेरिफिकेशन को लागू किया जाएगा, यानी आधार का वेरिफिकेशन होगा। साथ ही परीक्षा केंद्र में एंट्री से पहले बायोमेट्रिक व फेस रिकॉग्निशन सत्यापन करने की तैयारी और सिलेबस में बदलाव की प्रक्रिया जो है वो भी आरंभ हो चुकी है। यानी ये सभी चीजें जो है तैयार कर ली गई हैं। यानी अब तो ये चीजें मान के चलिए कि भर्तियां खूब सारी हैं। बात की जाए बहुत सारे विद्यार्थियों को सीईटी को लेकर भी थोड़ा सा आपके सस्पेंस बना हुआ था, वो भी मैं आपके क्लियर कर देता हूं। देखिएगा ये रहा आपके, देखो समान पात्रता परीक्षा में 40% क्राइटेरिया रखा जाएगा। यानी अभी आने वाले टाइम में बोर्ड इस पे विचार कर रहा है कि कोई भी अभ्यर्थी जो सीईटी का एग्जाम दे रहा है उसको 40% अंक लाने के बाद आप उसको आगे आने वाले भर्तियों के अंदर एलिजिबल समझेंगे। अब पहले क्या था कि पंद्रह गुना वाला सिस्टम था। अब बहुत सारे विद्यार्थी जद्दोजहद करके ये सीईटी का एग्जाम निकालते थे, फिर कई ऐसे होते थे जिनको 40% यानी पंद्रह गुना में उनका नाम ही नहीं है, फिर वो बेचारी निराश होकर फिर वापस वही चीजें हो जाती थी। अब क्या किया जाएगा कि 40% का जो है क्राइटेरिया फिक्स रखा जाए, इस पे भी अभी विचार चल रहा है, ध्यान रखना। यानी पहले 15 गुना का एरिया था, लेकिन अब उसको जो है एक तरीके से मान के चाहिए कि 40% जिनके अंक हैं वह भी आगे आने वाले एग्जाम्स के अंदर जो है एलिजिबल समझा जाएगा। तो ये दो महत्वपूर्ण जानकारियां थी जो मैंने आपसे साझा की है। अगर आपने अभी तक भी तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए बेटा, क्योंकि 2024 के अंदर भर्तियों का एक बहुत बड़ा पिटारा खुलने वाला है, क्योंकि सरकार बदल चुकी है। पहले कांग्रेस की सरकार में नियम कुछ अलग थे, अभी आने वाले टाइम में नियम भी बहुत अच्छे होने वाले हैं। साथ साथ अभी जो है आपके एसआईटी का गठन हो चुका है, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थियों का बोर्ड के प्रति जो है आपके पारदर्शिता को लेकर एक तरीके से मन में एक बहुत बड़ा संशय हो गया था, उस संशय को भी खत्म कर दिया है, क्योंकि अब एसआईटी का गठन हो चुका है। तो इस प्रकार से बिल्कुल पारदर्शिता के साथ सारी भर्तियां करवाई जाएंगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें और साथ साथ में अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हर इस प्रकार की नोटिफिकेशन की जानकारियां साथ साथ में आपको इस भर्ती से जुड़ी हुई जो भी जानकारियां होंगी वो सभी मैं आपको देने वाला हूं। धन्यवाद।